हाई फ्रेंड्स आज हम बनाएंगे चॉकलेट पान मोदक खाने में टेस्टी तो है ही साथी साथी ये मोदक बहुती कम समय में बनकर तयार होते हैं तो इस गनपती के त्यावार पे आप इन मोदक को जरूर बना के देखिए तो मोदक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिए है 100 ग्राम वाइट कमपॉंड चॉकलेट वाइट कमपॉंड चॉकलेट आपको कौन से भी केक मट्रेल जहां मिलता है कौन से भी शॉप में आपको मिल जाएगी तो अब हम 15 से के लिए इस चॉकलेट को पहले गरम कर लेंगे एक बार चेक करेंगे बाद में फिर से इसे 15 से के लिए गरम कर लेंगे एक साथ हम इसे 30 से के लिए गरम बिल्कुल नहीं करेंगे 15-15 से के लिए हम इसे गरम कर लेंगे अगर आपके पास oven नहीं है तो आप यहाँ पे चॉकलेट को double boiler method से भी कर सकते हो मतलब आपको ग्यास पे एक पतेले में पानी रखना है उसके उपर ये बरतन रख दीजे और चॉकलेट को melt कर लीजे तो अब हम उसमें डालेंगे कुछ गुलाब की पंखुडिया यहाँ पे मैंने 7-8 गुलाब की पंखुडियों को बारिक काट लिया है तो अब हम इसे अच्छे से mix करेंगे यहाँ पे मैंने इस प्रकार का plastic का साचा लिया है मार्केट में बहुत सारे साचे आपको आसाने से अवेलेबल हो जाते हैं तो अब हम ये white compound chocolate इसमें अच्छे से भर देंगे इस साचे में आपको पूरी तरीके से white compound chocolate भर लेना है ये दिखी यहापे मैंने साचे को अच्छे से फील कर लिया है अब हम ये white compound chocolate 2 second के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे अब 2 second के बाद हम इस white compound को फिर से नीचे बावल में डाल देंगे यहापे मैंने पूरी तरीके से white compound chocolate को नीचे नहीं डाला है तो इसमें मैंने कुछ white compound chocolate बचा के रखा है इसमें हमें रखना ही है ताकि इसकी coating भी अच्छे से हो जाए तो इस तरीके से हम साचे को अच्छे से घुमा लेंगे ताकि ये white compound chocolate अच्छी तरीके से कोट हो जाए अब इस मोदक का जो main ingredient है ओ है पान मसाला यहाँ पे मैंने market से पान शौप से ये मसाला लाया है तो यहाँ पे मैंने दो मसाला पान का मसाला इसमें लिया है तो इसमें मैंने सुपारी का इस्तेवाल बिल्कुल भी नहीं किया है अब इस मसाले को हमें इसमें बरना है अगर आपको मार्केट से नहीं लाना है तो आप यहाँ पे घर में भी इसे बना सकते हो कभी-कभी घर में सारी चीज़े आसानी से अवेलेबल नहीं होती है तो इसलिए मैंने पान शॉप से यह मसाला लाया है अब यह पान मसाला मैंने इसमें फील कर लिया है अब हम उपर से फिर से white compound chocolate डाल देंगे ताकि ये मोदक अच्छे से seal हो जाए ये दिखिए यहाँ पर हम पूरी तरीके से इसमें भर देंगे पिल्कुल इस तरीके से अब हमें उपर से सारी chocolate को हटाना है अब ये मोल अच्छे से फिल हो चुका है अब हम इस तरीके का छोटा बाउल लेंगे जिसमें ये साचा आसाने से खड़ा हो सके तो अब हमें इसे freezer में 15 मिनिट के लिए छोड़ देना है ताकि ये अच्छे से से शेट हो जाए इसी प्रकार से हम सारे साचो को भर लेंगे मैं यहाँ पे और एक साचा आपको भर के दिखा दी हूँ कुछ इस प्रकार से हम white compound chocolate उसमें चमच की मदद से डाल देंगे अब हम इसमें से chocolate निकाल लेंगे याद रखें यहाँ पे आपको थोड़ी chocolate अंदर भी रखनी है और उस mold को हमें 2 सिकंद के लिए अच्छे से गुमा लेना है ताकि chocolate mold में अच्छे से से शेट हो जाए गुमाने के बाद हम उसमें पान मसाला फिल कर लेंगे अगर आपको मेरे रेसिपी अच्छी लगे तो मेरे रेसिपी को लाइक जरूर कीजे और ज्यादा से ज्यादा आपने फ्रेंड्स में शेयर कीजे तो इस दिवार पे आप ये पान चॉकलेट मोदग जरूर बना के द ये दिखी मोदग याप अच्छे से सेट हो चुका है अब हम इसका एक क्लिप निकाल लेंगे और बहुत हलके हाथ से हम इस मोदग को इस साचे में से निकाल लेंगे पहले हम इसे साइड से थोड़ा सा निकाल लेंगे फिर बाद में नीचे से इस मोदग को बाहर निकाल ल तो इसी प्रकार हम सारे मोदग को साचे में से बाहर निकाल लेंगे मैं आपको यह पर दूसरा वला भी मोदग निकाल के बताती हूँ इह दिखिए बहुत ही जल्दी यह मोदग बनकर तयार होते हैं और खाने में भी जड़ा टेस्टी और रिफ्रेश्टिंग लगते हैं इह रेसिपी देखने के लिए धन्यवाद फिर मिलते हैं अगली रेसिपी में तब तक के लिए बाई बाई